हावरुफिक्स 1 प्लस एक्स कॉल सेटिंग एरर प्रॉब्लम्स नमस्कार दोस्तो तो आगर आप सभी का तिकिर आज यूटुब चैनल पर तो दोस्तो जैसी के आप स्क्रीन पे भी देख सकते यहाँ पर दोस्तो लिखा हुए कॉल सेटिंग एरर नेट्रोग और सिमकार्ट ुके तो यहांगो यहांद दोस्तों आपको तब आते हैं जब कोल बेरा के पास जाते को या फिर इनेडवर चेक करने जम्राइब आपनेवाल वीदियो के साथ आन तक बने रही है सारे साथ अगर आपने channel को अभी तक subscribe नहीं कि आए तो subscribe करके आपको बैल icon क्लिक कर देना है अगर आपको online पैसा कमा नाए तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर अब हम weten ट्विटर पर फोलो करके message कर सकती है चल्वे दोस्तों आज की वीडियो को शूरू करते हैं तो आप दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बतंगा यहां पर क्या करना है आप दोस्तों आपने है ठीजिय के तो एक मिनिट वेट करने के लिए करने के बाद दोस्तों आपको फ्लाइटasto to करना है और उसके बाद दुबारा से रिचेक करके देखना है कि आपका प्रा़बलर्म वह फ्लूँॉट होन्व है या नहीं हुआ है अगर सॉल्फ हो जाते तो नेक्स्ट फॉलो करना है जो कि दोस्तों आपको जाना है सिस्टेम पर रिसेट पर क्लिक करना है और उसके बाद रिसेट वाई-फ़ाइ मोबाईल एंड ब्लूटूट पर क्लिक करके है SIM card select कर लेना है जो भी सीवाब द्सक्राइब उसके बाद रिसेट इंग पर क्लिक करके मॉबाइल पास्वोड को देरेना है एंड आपके नेट्रोंग सेटिंग हो जाएगा ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है आपको जाना है उपर में तो यहां से नोषिक्षिन पे जाने के बाद आपको यहां पर देखनी को मिल जायागा see all apps तो इसमें आपको tap कर देना है इसमें tap करने के बाद आपको phone service search करके जाना है ठीक है तो पी के option पे आपको मिल जागा phone तो उसमें click कीजिए storage पर जाईए इसका data को clean की कीजिए क्लियर डेटा ओके एंड आपको बेक कर देना है और उसके बाद आप सिंपली पूरा बैक कीजिए मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और दुबारा से जाके चेक आउट करके देखे प्रॉब्लम आपका सॉल्फ हो जाएगा तो बेसिकली दोस्तों यह जो प्रॉब ईसीड़े बारा से चैक कीज targeted सौर्फ हो जाएगा ठीक है इस तरीके सा प्रॉब्लम को साप्वर सकते हैं सारे साथ दोस्तों आपके जो मोबाइल की सीम की उसको आप कर सकती है ठीक हैं तो इससे भी दोस्तों कई और आपको प्रम्द्ध हो जाते और अगर आपका मोबाइ ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज़ कर सकते हैं ठीक है आज के लिए बस इतना ही दोस्तों उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद होगा थैंक्स वर वाचिंग